नमस्कार साथियों, आप सबका पुनः स्वागत है shraddha astro-jyotish में। तो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं kundli श्री चैतन्य महाप्रभु जी की। चैतन्य महाप्रभु एक नया उदाहरण प्रस्तुत करते हैं भक्ति योग के बारे में। अलग-अलग प्रकार मत मतांतर रहते हैं। कई लोग कहते हैं कि नहीं, सांख्य योग ही सर्वोपरि है, कई बोलते हैं कर्म योग सबसे बली है, कई बोलते हैं नहीं भक्ति योग से ज़्यादा बली माना जाता है, कोई हठ योग के प्रशंसक हैं, कोई अष्टांग योग को मानता है। तो अलग-अलग प्रकार ईश्वर को प्राप्त करने के भगवत गीता में साधन बताए गए हैं और अलग-अलग मत मतांतर में आपस में कई दफ़ा द्वंद्व भी होता है। तो देखिए, धर्म तो हमने पहले ही समझाया था, आपस में डिस्कशन किया था कि धर्म समझाने का नहीं, पहले खुद समझने का विषय। कोई कहता है कि नहीं वेद सर्वोपरि हैं, हम उपनिषदों को थोड़ा नीचे मानते हैं, हम पुराणों को और नीचे मानते हैं। अभी ये इस प्रकार का हायरार्की जो बनाया गया है वो इसलिए नहीं बनाया गया कि आपस में द्वंद्व किया जाए कि भक्ति योग कमजोर होता है या ज्ञान योग मजबूत होता है। इसको इसलिए नहीं बनाया गया है कि आपस में द्वंद्व किया जाए। सभी ईश्वर से मिलन के मार्ग हैं। किसी को भी कई दफा ऐसा भी हो जाता है जो हमने बाय डिफॉल्ट तय किए नियम, यानी वेद के जानकार अगर उस जानकारी का अहंकार कर ले तो फिर वो जो कुछ नहीं जानता है उससे भी ज्यादा निष्कृष्ट योनियों में जा सकता है। इसलिए अपने ज्ञान का तो अहंकार ही नहीं करना है। जहां तक बात देखिए, अब हम कुछ ना कुछ तो वेद के अलावा भी हम अपने जीवन में कुछ ना कुछ तो इतिहास पढ़ेंगे ही, इसलिए हम पुराणों को भी उतना ही सम्मान देंगे जितना वेद उपनिषदों, उतना ही सम्मान हम पुराणों को देंगे, इतिहास को देंगे। ऐसे नहीं कहा जा सकता है कि केवल वेद है। हम वेद को मानते हैं तो वेदांग को भी मानना होगा, साथ साथ हम इतिहास को माने, पुराणों को माने। नहीं तो क्या होगा, फिर भ्रम पैदा होता है कि केवल वेद के बाद हम जो जीवन जीना चाहते हैं, हम अपने बच्चों को कुछ उत्साहवर्धन के लिए कुछ कहानियां सुनाना चाहते हैं, तो वो कहां से बताएं, फिर कौन सी बातें उनको बताई जाएं। तो सबसे बढ़िया है कि आज की आधुनिक जो जीवन शैली उसमें इस प्रकार का जो अगर कोई ऐसा साहित्य अगर वो खराब है, उस साहित्य को हटाकर हम पुराणों में जो अच्छी अच्छी कहानियां वर्णित हैं उनके बारे में अपने आ, अपने शिशुओं को बताएं, वो सही तरीका है। और खाली ये कह देना कि नहीं मैं वेद के अतिरिक्त और किसी भी चीज को नहीं मानता हूं, तो इससे गलत संदेश चला जाता है। तो फिर व्यक्ति क्या पढ़ेगा फिर?
वेद वो पढ़ नहीं पा रहा है, उसको अब वेद की गूढ़ संस्कृत शब्द नहीं समझ में आ रहे हैं, पुराणों को आपने मना कर दिया, तो फिर वो क्या करेगा? उसके मन में द्वंद्व पैदा हो जाएगा। इसीलिए ऐसे नहीं कहना है, उसको कहना है भाई ईश्वर को प्राप्त करने के लिए आपको जो सरल लगता है तरीका आप वो करें। ज्ञान योग में जाएं आप, आप कर्म योग से ईश्वर को प्राप्त करें, आप भक्ति योग से प्राप्त करें, अगर आपको सही तरीका पता है अष्टांग योग धारण करें, हठ योग से जाने, किसी भी चीज से जाने। हमारा मत सबसे अच्छा है ऐसा कभी कहना बहुत बड़ा दोष उत्पन्न करता है और वो मुझे भी गर्त में या नरक में डाल सकता है। मैं कह दूं कि नहीं, सिर्फ ज्ञान योग सर्वोपरि है, वो मैंने धारण किया है, आपका जो ईश्वर को पाने का तरीका है वो सही नहीं है, तो मुझे उसका मूल्य चुकाना होगा, मुझे आ, उसका पाप लगेगा। तो इसलिए इस प्रकार से नहीं किसी को कहना है कि कोई व्यक्ति संतुष्टि से अपना जीवन जी रहा है, ईश्वर में मानता है, नृत्य करता है, ईश्वर के लिए रहता है। तो ध्यान रखना है ये वाली बात कि जब भी कभी हम कोई भी इस प्रकार का मत मान मत मतांतर अलग अलग हो सकते हैं, ईश्वर को पाने के अलग अलग तरीके हो सकते हैं, लेकिन किसी के सामने किसी मत को नीचा दिखाना या किसी मत को ऊंचा दिखाना वो सही तरीका नहीं है। सभी ब्रह्म से मिलने के तरीके, कोई साकार रूप में भज रहा है, कोई निराकार को जानता है, जिसकी जैसी समझ ईश्वर ने दी है सभी वहीं तक पहुंचाएंगे। तो चैतन्य महाप्रभु ने आज के समय, कलयुग के समय, जब गूढ़ मंत्रों का वाचन करना भी कठिन है, तो महामंत्र हरे राम हरे कृष्ण, इन मंत्रों से भी परमात्मा के उसी रूप को पाया जा सकता है। तो जो वेद के गहन मंत्रों को पढ़ने के बाद व्यक्ति जानता है। ठीक हो गया। तो आजकल के समय पर सबसे ज्यादा महत्व, या कह सकते हैं वृंदावन का जो पुनरुत्थान जिनके नाम जाना जाता है वो चैतन्य महाप्रभु। क्योंकि वृंदावन को चैतन्य महाप्रभु से पहले एक शहर के रूप में देखा जा रहा था कि भाई ऐतिहासिक नगर है, लेकिन वृंदावन का ज्यादा विधान, वृंदावन जाना, वहां वास करना, ये चैतन्य महाप्रभु के प्रयासों के बाद ही संभव हो पाया। तो उनकी kundali का हम आज अवलोकन करेंगे और देखेंगे कि कौन-कौन से ऐसे योग हैं जो उनको चैतन्य महाप्रभु बनाते हैं, गौरांग महाप्रभु बनाते हैं। गौरांग इसलिए क्योंकि उनका वर्ण बड़ा गौर वर्ण थे, बड़े गोरे शरीर से थे, इसलिए गौरांग महाप्रभु भी कहा जाता है। और निमाई भी कहते हैं, नीम, निमाई यानी नीम के वृक्ष के नीचे बैठकर साधना करने वाले। तो इस प्रकार अलग-अलग नाम दिए जाते हैं। देखिए, अलग-अलग नाम उन्हीं को ज्यादा मिलते हैं जो बड़े प्रिय होते हैं।
उन्हीं को ज्यादा, और वो उसको स्वीकार भी करते हैं, सहर्ष स्वीकार भी करते हैं। तो भगवान कृष्ण राधा रानी का मिला रूप भी चैतन्य महाप्रभु को माना जाता है। तो लग्न क्या मिला? तुला लग्न। सबसे पहले हम क्या देखते हैं, लग्न लग्नेश चंद्र चंद्रेश की स्थिति देखी जाती है। कोई भी चार्ट हम देखेंगे तो लग्न तुला लग्न, किसका लग्न है? शुक्र महाराज का लग्न है। शुक्र हम जानते हैं जब भी कभी कोमल स्वरूप की विचारधारा इस प्रकार का जो हमारा आउटलुक जाएगा तो तुला लग्न या वृषभ लग्न माना जाता है। और तुला लग्न की एक एक एडवांटेज कह सकते हैं कि ये है कि वो अपने कार्यों को प्रेम से मनवाते हैं, जिसको क्या बोलते हैं एक प्रकार का कि भाई हम यहां पर इस प्रकार से अपने उत्सव मनाएंगे एक मानक प्रक्रिया के रूप में, क्योंकि हम इसको आधुनिक दृष्टि से तुला का संबंध हम एक व्यापारिक दृष्टि से भी देखते हैं, क्योंकि ज़ोडिएक में भौचक्र में तुला एक अनुबंध के रूप में भी देखा जाता है। तो ऐसा नहीं कि खाली हम अपने प्रेम से ही जाने जाते हैं, मदमस्त हो जाते हैं, नहीं, जो कार्य हमें करना है उसको भी एक एग्रीमेंट के रूप में, अनुबंध के रूप में उसको करवाते हैं। हमने ये तय किया कि यहाँ हम वार्षिक उत्सव मनाया करेंगे हर बार, तो फिर वो मनाया ही जाएगा। ऐसा चैतन्य महाप्रभु का प्रभाव था कि जहां जाते थे सभी लोग मिलकर इकट्ठे हो जाते थे और जैसा समझाया जाता था महाप्रभु के द्वारा कि हम ऐसा उत्सव मनाएंगे, सभी उसको मानते थे। तो ये सातवें राशि का बड़ा बल माना जाता है, किसी एग्रीमेंट के रूप में कह लें, अनुबंध के रूप में कह लें, और धनात्मक रूप में, क्योंकि शुक्र तो आप जानते ही हैं अपने बातों को बड़े सरल तरीके से व्यक्त करते हैं। तो शुक्र की मूल त्रिकोण राशि माना जाता है तुला राशि, और शुक्र यहां से सातवें भाव में बैठे। सातवां भाव भी एक प्रकार से अनुबंध का, अपने कार्य जो किए वो फिर प्रचलन में आ गए। आज आज तक भी जो बहुत बड़ी संस्थाएं कह सकते हैं ईश्वर के प्रसार प्रचार के लिए, इस्कॉन जैसी बड़ी बड़ी संस्थाएं जो हैं वो कहीं ना कहीं चैतन्य महाप्रभु जी को ही अपना आ, कह सकते हैं मार्गदर्शक मानते हैं, उन्हीं को अपना आ, मुख्य प्रवर्तक मानते हैं कि चैतन्य महाप्रभु के दिखाए गए रास्ते से ही इस्कॉन जैसी बड़ी बड़ी संस्थाएं भगवान श्री कृष्ण का प्रचार प्रसार कर रही हैं, और इसमें हमें भी उसका कहीं ना कहीं लाभ लेना चाहिए। देखिए, हम अभी इस विषय में नहीं उलझ रहे, जैसे मैंने शुरुआत में कहा कि वेद, उपनिषद, कोई द्वैत को मानता है, कोई अद्वैत को मानता है, तो कौन ज्यादा अच्छा है उसके उस विषय में नहीं है। अभी तो यह कि मुझे अगर भक्ति योग से मुझे ईश्वर मिल जाता है, मिल सकता है, तो मैं उसी का अगर अधिकारी हूं, वो मुझे सरल लगता है, तो दूसरा दूसरे को उसमें कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए, क्योंकि धर्म समझने का विषय है, ना कि समझाने का। भाई तू तुझे ऐसा कर रहा है तो तुझे अपराध हो जाएगा, ऐसा नहीं है। अगर मेरा मन प्रसन्न है, मैं भगवान के रूप को देखकर उसको 24 घंटे निहारना चाहता हूं, उनके एक संकीर्तन गाते रहना चाहता हूं, तो वही संकीर्तन मेरे लिए मुक्ति के या मोक्ष के द्वार खोल देगा। ठीक हो गया। तो इसीलिए इस प्रकार की जो इस प्रकार अपने आप को ईश्वर के लिए समर्पित कर देना, वो विषय, विचार, वो जो विचार धारा आई वो कहां से उत्पन्न हुई? चैतन्य महाप्रभु। ठीक हो गया। तो सातवें भाव में शुक्र यहां दिखाई देते हैं। फिर हम देखते हैं हमारा चंद्र। चंद्र एकादश भाव में है। एकादश भाव वैसे सांसारिक इच्छाओं की पूर्ति रूप देखा जाता है। तो महाप्रभु ने जहां तक सांसारिक कोई ऐसा आ, क्योंकि इसको हम सैलरी के हिसाब से भी देखते हैं ग्यारहवें भाव को, तो उनके साथ तो उनका विषय उन्होंने जोड़ा नहीं, लेकिन कोई सांसारिक इच्छा कि मैं ईश्वर के लिए इस प्रकार का एक एक भव्य समारोह करना चाहता हूं, उसके लिए कभी चैतन्य महाप्रभु को कभी कोई संकट नहीं आया। सभी ने, चाहे उड़ीसा के बड़े बड़े राजाओं ने चैतन्य महाप्रभु को पूरा साथ दिया। तो ये भी तभी संभव होता है जब हमारी इच्छा पूर्ति प्रबल है। अब वो इच्छा पूर्ति चाहे संसार को लेकर हो और चाहे वो कहीं ना कहीं ईश्वर को लेकर हो। और उसमें चंद्रमा के साथ केतु का मिलना, जैसे केतु को हम मोक्षा प्लैनेट मानते हैं। इससे पहले वाले वीडियो में हमने बहुत अच्छे से विस्तार से ये बात बताई थी कि मोक्ष में केतु जैसे प्लैनेट, बृहस्पति जैसे प्लैनेट का बल बहुत ज्यादा माना जाता है। तो आप देख सकते हैं कहीं ना कहीं बृहस्पति नौवीं दृष्टि से केतु को देख रहे हैं और केतु को केतु जो है अपनी नवम दृष्टि से बृहस्पति को देख रहे हैं। तो बृहस्पति और केतु का दृष्टि संबंध ये मुक्ति का कारण बनता है। और बृहस्पति अपनी मूल त्रिकोण राशि में बली होकर बैठे हैं, यानी kundli तय कर देती है जब भी बृहस्पति जैसे शुभ ग्रह निर्दोष होकर बैठे तो सत्व हावी हो जाता है। सत्व यानी कि भाई हमें तो चाहे भक्ति से प्राप्त करे चाहे हम ज्ञान से प्राप्त करें, उसको प्राप्त करना है, हम उसके लिए अपने कार्य कर रहे हैं। तो देख रहे हैं आप, इच्छा पूर्ति भाव में केतु और फिर बृहस्पति का प्रभाव, तो इनकी इच्छाओं इच्छा पूर्ति को भी कहीं ना कहीं ईश्वर के साथ जोड़ लेता है कि मेरी इच्छा पूर्ति क्या है, मुझे ईश्वर को पाना है। उसमें बड़े बड़े राजाओं ने, समूहों ने चैतन्य महाप्रभु का साथ दिया और बहुत अच्छा सुंदर मिलन बृहस्पति केतु का यहां दिखाई देता है। केतु सांसारिक दृष्टि से एक प्रकार का चाहे इसको वैराग्य कह लें चाहे डिटैचमेंट कह लें, वो दिखाता है। तो चंद्रमा के साथ केतु का मिलन हम ये उन लोगों के लिए एक अच्छा उदाहरण है जिन्होंने चंद्रमा के साथ केतु को सदैव बुरे श्रेणी में रख रखा है कि भाई संसार के लिए तो ये अच्छा नहीं माना जाता है। नहीं, ऐसा नहीं है। संसार की भी जो आ, लोक व्यवहार की नीतियां, उनका भी महाप्रभु ने पूरा पूरा सम्मान किया। इसमें हम आगे देखेंगे कि भजन गायिका के जरिए राजनीतिक जो उस प्रकार अस्थिरता उनके जन्म समय चल रही थी, वही पंद्रहवीं शताब्दी में जिस प्रकार की अस्थिरता का माहौल था, उस समय सभी धर्मों को एक साथ लेकर आना भक्ति आंदोलन के बल से, राजनीतिक अस्थिरता के दिनों में सर्वधर्म संभाव, सभी धर्मों को मिलाकर चलना, इसमें सभी धर्म या पंथों को मिलाना, इसका मुख्य कारण राहु का कहीं ना कहीं लग्न पर भी प्रभाव रहा। तो आप जानते हैं सभी अलग अलग प्रकार के धर्मों को संभाव देखना, उनके अपने अपने पूजा पद्धति को अच्छा मानना, लेकिन दूसरी पूजा पद्धति के भी प्रति हमारे मन में आदर सम्मान होना, ये कहीं ना कहीं एक अच्छा उदाहरण माना जाता है। अगर हमारा लग्न पर धनात्मक संबंध बनता है राहु जैसे ग्रहों का, क्योंकि हम राहु को स्वग्रही मानते हैं कुंभ राशि में। राहु यानी हम मानते हैं एक फॉरेनर, एक विदेशी व्यक्ति, और चैतन्य महाप्रभु के द्वारा ये रखी गई नींव के कारण ही आज देश ही नहीं विदेशों में भी उनके द्वारा जो उन्होंने वो लौ जलाई थी, वो आज बड़े बड़े संपन्न विकसित देशों में भी चैतन्य महाप्रभु को बड़े आदर सम्मान के साथ उनका नाम लिया जाता है। अलग अलग संस्थाएं, चाहे इस्कॉन के रूप में जानते हैं, अलग अलग प्रकार से उनका बड़े आदर सम्मान के साथ उनका नाम लिया जाता है। तो बहुत फॉलोवर बन गए, अलग अलग पंथों के, अलग अलग पूजा पद्धतियों के लोग चैतन्य महाप्रभु को मानने लगे। तो उसमें कहीं ना कहीं ये राहु का प्रभाव, राहु यानी हमारी सभ्यता से अलग, फॉरेनर भी कह देते हैं, तो बल दिया। जाति पाति ऊंच नीच की भावना को दूर करने की शिक्षा दी तथा विलुप्त वृंदावन को फिर से बसाया। तो इन इन्हीं के नाम मानते हैं कि जो एक प्रकार से विलुप्त हो गया था। लोग जानते तो देखिए मथुरा क्षेत्र है, लेकिन ये जो वास का प्रचलन ज्यादा चला वो चैतन्य महाप्रभु के प्रयासों से ही संभव हो पाया। आजकल के या आधुनिक रूप में जो आज हम ये वृंदावन में भक्ति का जो आज का स्वरूप दिखाई देता है, उसमें सबसे बड़ा योगदान चैतन्य महाप्रभु का माना जाएगा। ठीक हो गया। तो उसमें निश्चित रूप से मदरलैंड या प्रजातंत्र वाला भाव, चौथा भाव बहुत बली है। ठीक हो गया। चौथा भाव क्या बताता है? मदरलैंड, मातृभूमि। मातृभूमि के प्रति भी उन्होंने कोई कर्तव्य छोड़ा नहीं कि भाई मेरा ये कर्तव्य है। ठीक है, चाहते तो अपने ही साधना में लग जाते कि भाई मैं तो अपने आप को ही पहले संपूर्ण कर लूं। ऐसा नहीं किया कि सिर्फ अपनी साधना में लगे रहे, दूसरों के समय नहीं दिया। उन, उनको पता है कि मेरी मेरा जो लोक व्यवहार कर्तव्य क्या है मेरा, उस कर्तव्य का निर्वहन किया। और चाहे उड़ीसा में जगन्नाथपुरी हो और चाहे तमिलनाडु तमिलनाडु में कांची कोटि पीठ हो, वहां सभी जगह जाकर चैतन्य महाप्रभु ने ज्ञान योग के सामने भक्ति योग विषय रखा और बड़ी विनम्रता के साथ बड़े बड़े ज्ञानियों को भक्ति से परास्त किया। ठीक हो गया। ये छठे भाव का बल भी दिखाता है जो विपरीत राजयोग में बुध बैठा है। वैसे बुध को मैंने बताया था, बुध को मीन राशि में नीच का माना जाता है, तो जब बुध जब भी नीच का आता है तो अच्छे परिणाम देता है भक्ति मार्ग के लिए, क्योंकि वो बुद्धि का अहंकार खत्म कर देता है और वो विपरीत राजयोग बना रहा है, तो वो उस अहंकार को त्याग कर भी सामने वाले, क्योंकि ये शत्रु भाव माना जाता है छठा भाव, सामने वाले शत्रुओं को अपनी भक्ति या विनम्रता के से जीत लेंगे। ठीक हो गया। बहुत ऐसे डिस्कशन भी हुए, बहुत अच्छे धनात्मक वार्तालाप भी हुए, जहां चैतन्य महाप्रभु ने भक्ति योग को ज्ञान योग से ऊपर की श्रेणी में रख दिया। तो ये बहुत बड़ा प्रभाव हम देख सकते हैं इनके चार्ट में, इस प्रकार का कॉम्बिनेशन बिल्कुल साफ दिखाई देता है। इनका जन्म मतलब संध्या काल के लगभग हुआ था। हालांकि अगर एग्जैक्ट सूर्यास्त की बात करते हैं तो वो सूर्य हमारे सप्तम भाव में होना चाहिए, यहां तो नहीं है, लेकिन हाँ संध्या काल के लगभग तीन चार घंटे के बाद हम कह सकते हैं, क्योंकि अगर संध्या काल है एग्जैक्ट तो सूर्य यहां होगा, तो दो घंटे के बाद यहां आएगा, उसके बाद फिर सूर्य पंचम भाव में प्रवेश करेगा। तो संध्या काल के लगभग चार घंटे के बाद आ, इनका जन्म हुआ। तो हम ऐसा मानते हैं, हमारे मन में एक वहम होता है कि संध्या काल के नजदीक का जो जन्म होता है वो वैवाहिक दृष्टि से इतना अच्छा नहीं माना जाता है, लेकिन हम अभी इस चीज को भी यहां देख सकते हैं कि एग्जैक्ट संध्या काल तो नहीं है, संध्या काल से, लेकिन जब हम चंद्र kundli से विचार करते हैं तो चंद्र kundli से बिल्कुल सूर्य राहु उनके सप्तम भाव में आ जाते हैं। तो इस कारण से इनका जब विवाह हुआ तो पहली जो पत्नी रही उनको सर्प दंश या कहें नाग ने डस लिया, और तो वो एक वियोग दिखाता है उस, और वो ही कहीं ना कहीं वैराग्य का कारण बन गया भाई अब संसार, हालांकि बचपन से ही चैतन्य महाप्रभु का बहुत आ, संसार को लेकर एक ये जो केतु वाली भावना है, चंद्रमा केतु, एक प्रकार का डिटैचमेंट था संसार से, लेकिन अपने कर्तव्यों का बराबर वहन किया और माता पिता को संतुष्ट करने के लिए विवाह हुआ तो उनकी पहली पत्नी को सर्पदंश हो गया। उसके बाद उसके बाद उनको आगे विवाह हुआ और वो ठीक रहा। तो पहले उस अटेम्प्ट को हम कह सकते हैं, पहला जो वैवाह विवाह का अटेम्प्ट था उसमें कहीं ना कहीं चंद्र kundli से सूर्य राहु का मिलन और शुक्र जो वैसे सप्तम भाव में अच्छे माने जाते हैं, लेकिन उसको मेष राशि का आ, मेष राशि से एग्जीक्यूट करने का ज्यादा अनुभव नहीं है कि मेष राशि जो एक कठिन राशि मानी जाती है, जो कमांडर का ऑफिस है, तो कोई ऐसा अनुबंध कार्य करना हो उसके लिए तो बढ़िया है मेष राशि, लेकिन अगर एक पार्टनर या हमारी अर्धांगिनी के साथ मेष राशि आता है तो थोड़ा सा कम होता है। हालांकि इनका जो स्वामी है, इसका जो डिपॉजिटर है शुक्र का, मंगल, वो उच्च का हो गया है। तो ये बात बताते हैं कि भाई ये आ, मंगल दृष्टि के लिए बहुत बढ़िया है। मंगल यानी हम उसको भूमिपुत्र की दृष्टि से चाहे कहें, और चाहे मंगल हम पराक्रम की दृष्टि से कहें, बड़े पराक्रमी, अपने अपने भक्ति योग को कभी भी ज्ञान योग कर्म योग से नीचा नहीं आने दिया, और बड़ी विनम्रता के साथ, ठीक हो गया। और प्रजा का पूरा समर्थन रहा, जहां भी जाते थे पूरे के पूरे जनसमूह, क्योंकि चौथा भाव जनसमूह का माना जाता है, यानी सप्तम सप्तमेश जो है वो मंगल बलि है, तो एक एग्रीमेंट के रूप में देखा जाता है, वो वाला पक्ष बलि था। और पहला अटेम्प्ट विवाह को लेकर थोड़ा सा उसमें कह सकते हैं कड़वाहट रही, और वो ईश्वर ने जैसा रूप दिया है, देखिए वो तो भगवान ने हमें जो भी रूप दिया है, हमें जैसा जीवन दिया है, वो जीवन तभी सार्थक होगा जब जैसा भगवान ने दिया है हमें उसी प्रकार उसको स्वीकार किया जाए। हम ऐसा नहीं कह सकते कि नहीं वो जीवन सर्वश्रेष्ठ था, ये जीवन सर्वश्रेष्ठ नहीं है। इसलिए हर चीज को मैं पहले ही कहता हूं, अपने चार्ट को स्वीकार कर लेने से ही, यहां हम एक चीज और महाप्रभु से सीख सकते हैं कि जीवन में कठिनाइयां होने के बाद भी अपने कर्तव्यों का वहन किया और भक्ति योग को भारत के सभी अलग अलग राज्यों में फैलाया, बिना किसी आ, कि भाई कोई मन में हीन भावना आ जाए कि भाई ये तो आ, सांख्य के जानकार है, इनसे मैं भक्ति में कैसे जीत जाऊंगा। नहीं, ऐसा कई जगह शास्त्रार्थ हुआ और भक्ति भारी पड़ गई सांख्य पर। तो उनके चैतन्य महाप्रभु के जीवन से ये देखा जा सकता है। तो ये चंद्र ग्रहण के समय इनका जन्म हुआ था, चंद्र ग्रहण चल रहा था उस समय। तो ये भी एक हमारे लिए एक सीख है कि कई दफा हम चंद्र ग्रहण सूर्य ग्रहण के जो जातक होते हैं उनके मन में एक पीड़ा रहती है कि कैसा मेरा जीवन रहेगा। देखिए इनकी आकांक्षाएं कोई शेष नहीं रही। अब ये आकांक्षाओं का अलग अलग अर्थ हो सकता है। किसी की केवल लौकिक आकांक्षाएं हैं तो फिर हम उसमें कहीं ना कहीं लौकिक आकांक्षाओं में शुक्र का बल देखते हैं, लेकिन जहां सात्विक या बृहस्पति की आकांक्षाएं हैं तो बृहस्पति का बल बहुत बढ़ जाता है। तो हम समझ सकते हैं कि बृहस्पति का बल बढ़ा चढ़ा है, इस कारण जो आकांक्षाएं हैं, जो इच्छा पूर्ति है, उस, उस उन पर हमेशा सत्व हावी रहा। ठीक हो गया। तो ये ध्यान रखना है, सूर्य ग्रहण या चंद्र ग्रहण के समय पर भी अगर किसी बालक का जन्म होता है तो भी हम बुरा नहीं मानेंगे। और उसमें भी एक बात हमें ध्यान रखनी है सांसारिक दृष्टि से, क्योंकि चंद्र ग्रहण में सूर्य और चंद्रमा आमने सामने होता है, क्योंकि आपको पता है ग्रहण का मतलब वो एक दो घंटे का समय होता है जब चंद्रमा को ढक लिया जाता है, नहीं तो पूर्णिमा में चंद्रमा संपूर्ण हो जाता है। तो सांसारिक दृष्टि से चंद्र ग्रहण का जन्म इतना बुरा नहीं माना जाता है। और जहां हम सूर्य ग्रहण की बात करते हैं, सूर्य ग्रहण में क्या होता है, सूर्य ग्रहण अमावस्या को होता है और वहां सूर्य और चंद्रमा दोनों मिल जाते हैं। चंद्रमा यानी शून्य हो गया, अभी वो दिखाई नहीं देता। तो हमें ये बात ध्यान रखनी कि सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण में थोड़ा सा ज्यादा दोष माना जा सकता है चंद्र सूर्य ग्रहण का। कारण क्योंकि सूर्य ग्रहण में सूर्य और चंद्रमा मिल जाते हैं सांसारिक दृष्टि से, ठीक हो गया। लेकिन हमारी कोई कर्तव्य है संसार को लेकर, चाहे वो सात्विक हो, चाहे राजसिक हो, चाहे तामसिक हो, हमारा कोई कर्तव्य है संसार को लेकर, तो संसार को लेकर वो कर्तव्य का वहन करेंगे अगर वो पूर्णिमा के नजदीक का चार्ट है, ठीक हो गया, चाहे वो चंद्र ग्रहण, क्योंकि चंद्र ग्रहण पूर्णिमा में आता है। तो देख रहे हैं सूर्य और चंद्रमा जब आमने सामने होता है तो निश्चित रूप से चंद्रमा का बल ही उसमें देखा जाता है, क्योंकि चंद्रमा पूरा पूरा बली रहता है पूर्णिमा में। वो ग्रहण, तो आप ये भी अंतर कर सकते हैं, जब भी कभी सूर्य ग्रहण या चंद्र ग्रहण की बात आएगी तो सांसारिक इच्छा पूर्ति के लिए चंद्र ग्रहण को इतना ज्यादा बुरा नहीं माना जा सकता, ठीक हो गया। वो इच्छा पूर्ति किसी भी रूप में रहे, इसको आप समझ लीजिए। हमने सात्विक इच्छा पूर्ति में क्या विचार किया कि हम जो हमारे देश में तीर्थ लोप हो गए हैं उनका मैं पुनरुद्धार करूंगा, तो सांसारिक है तो ये लौकिक कामना, लेकिन ये सत्व से उपजी है। तो और सूर्य और चंद्रमा का अगर मिलन हो जाता तो फिर वो एक प्रकार से निरुद्देश्य भी हो जाता है। अमावस्या के नजदीक का मतलब सांसारिक विषयों से निरुद्देश्य, तो उसमें भी हालांकि कई प्रकार के योग बल है जो उसको बचा लेते हैं, लेकिन फिर भी अमावस्या का मतलब अब चंद्रमा संसार से ज्यादा जुड़ना पसंद नहीं करेगा, और पूर्णिमा का मतलब संसार से पूरा जुड़ना उनको आनंद होगा, और संसार के माध्यम से ही वो परम पद को भी प्राप्त कर लेंगे अगर बृहस्पति जैसे ग्रह, केतु बृहस्पति का मिलन दिखाई देता है। तो ये एक विचित्र उदाहरण माना जा सकता है कि कैसे पूर्णिमा के नजदीक जन्म लेकर संसार के सारे कर्तव्यों का वहन करते हुए भगवान भगवान के सत्व रूप को पूरे संसार में फैलाया। ठीक हो गया। तो वैष्णव लोग इन्हें श्री कृष्ण का राधा रानी संयोग अवतार मानते हैं, माने इस प्रकार की श्री कृष्ण और राधा रानी जी का मिलन इस प्रकार का रूप माना जाता है। अलग अलग नामों से जानते हैं, चैतन्य महाप्रभु, गौरांग, शिव, माने कृष्ण और राधा रानी का मिलन, ऐसे अलग अलग नामों से भक्तजन चैतन्य महाप्रभु को जानते हैं और निमाई कह देते हैं। इसका भी प्रमुख कारण क्या बनता है, इस कॉम्बिनेशन का प्रमुख कारण कि जब भी इस प्रकार हमारा जो लग्न है वो शुक्र से प्रभावित है और हमारी राशि है वो कहीं ना कहीं सूर्य सूर्य से प्रभावित, तो यानी हमारा जो मन है, हम अपनी बातों को एक राजा समान रखते हैं। कभी भी अपनी बातों को रखने में चैतन्य महाप्रभु को लेश मात्र भी समस्या नहीं हुई। यानी हम अपने आप को सूर्य की यानी सिंह राशि को सभी रा, राशियों का राजा माना जाता है, लेकिन हमारी समाज में जो इमेज बनी वो तुला की तरह बनी। तुला यानी शुक्र का स्वरूप। तो एक मिला जुला सा स्वरूप यहां दिखाई देता है कि अपनी बातों को रखने में स्वयं ये क्या मानते हैं अपने आप को, सिंह राशि, लेकिन समाज में क्या बना, तुला लग्न। तो इस प्रकार का एक संयोग दिखाई देता है। कुटुंब भाव में वृश्चिक का shani परिवर्तन योग से आध्यात्म का सुख देता है। दूसरा भाव, हम ज्यादातर हम अपनी spiritual टॉक्स की बात करते हैं तो देखिए वृश्चिक राशि वहां पड़ती है। वृश्चिक का मतलब वैसे गुप्त रहस्य, इन सब विषयों के लिए देखा जाता है। अभी हम ये देख रहे हैं कि shani और मंगल बहुत मजबूती से परिवर्तन कर रहे हैं और ये परिवर्तन उच्च के मंगल के साथ हो रहा है। ठीक हो गया, इस कारण से स्वग्रही समान माना जाएगा। तो दूसरा जो भाव है जहां से spiritual टॉक देखा जाता है, तो जब आध्यात्म की बात आती है तो इनकी वाणी से व्यक्ति पूरी तरह से अपने बंधन छोड़ देता है, क्योंकि आठ नंबर का मतलब वैसे भी होता है गुप्तता, एकांतवास। तो जब वो इनकी बातें सुन लेगा, चैतन्य महाप्रभु के साथ रह लेगा, इस प्रकार के कई उदाहरण आप देखेंगे चैतन्य महाप्रभु के जीवन से निकल कर आते हैं कि कई बड़े बड़े जो सामंत या जमींदार राजाओं ने चैतन्य महाप्रभु का आ, उनके शिष्य स्वरूप आने के लिए अपने धन का भी त्याग कर दिया, अपनी सत्ता को छोड़ दिया और उनकी सेवा में आ गए। तो दूसरे भाव का बहुत ज्यादा बल, और दो और चार का मिलन सामान्यतः अच्छा माना जाता है एक एक कुटुंब और भवन का मिलन की दृष्टि से। तो व्यवस्था की दृष्टि से कह लें या उत्सव मनाने की दृष्टि से कह लें, बहुत अच्छा संदेश चैतन्य महाप्रभु ने दिया कि हाँ, हम उत्सवों को बिल्कुल मनाएंगे। और आज भी वृंदावन में जब चैतन्य महाप्रभु ने प्रवेश किया था उस दिन को आज भी बड़े उत्साह से मनाया जाता है। तो बहुत कठिन मार्ग से वृंदावन चलकर चैतन्य महाप्रभु आए थे और जिस दिन उन्होंने प्रवेश किया था वृंदावन, वो आज भी वृंदावन में एक उत्सव के रूप में मनाया जाता है। तो ये उत्सव, उत्सवों का जो चलन और बढ़ा चैतन्य महाप्रभु के कारण। फिर इसमें हम देखते हैं तीसरा, तीसरा भाव हमारा फॉर्मल टॉक होता है, संसार से जो वार्तालाप होता है। हम ज्यादातर हमने हम एक थंब रूल बना रखा है कि हम तो आध्यात्म के जरिए ही ईश्वर को पा सकते हैं, लेकिन कितना अच्छा है चैतन्य महाप्रभु का चार्ट, जहां हम दूसरे भाव के जरिए भी, यानी हमारी आध्यात्मिक जो भाव माना जाता है वो भी, और सांसारिक या फॉर्मल जो टॉक्स हैं वहां पर भी बृहस्पति और केतु जैसे ग्रहों का प्रभाव देख रहे हैं। केतु का दृष्टि संबंध है और बृहस्पति स्वयं वहां बैठे हुए हैं। तो तृतीय भाव का स्वामी बृहस्पति पूर्ण सात्विक वाणी देता है। ठीक हो गया, ये संसार के लिए जो वाणी होती है वो तीसरे भाव से देखा जाता है। चतुर्थ और द्वितीय भाव का ग्रह परिवर्तन मातृत्व और मातृभूमि से अगाध प्रेम को बताता है। जैसे मैंने बताया, दूसरा भाव कुटुंब, इकट्ठा होना, एकत्रण, और चौथा भाव हमारी मातृभूमि है। तो इस प्रकार के जो भक्ति के लिए सेलिब्रेशन, जो उत्सवों का जो माहौल बना, वो चैतन्य महाप्रभु के कारण ही बना। इस प्रकार के सारे इवेंट्स कि भाई हम अगर आज भगवान को लाए हैं तो उस दिन भी हम इस अलग-अलग प्रकार के जो भी हम देखते हैं आज के आज के समय पर जो आ, मंदिरों के रूप में या इस्कॉन की जो शैली है या अलग-अलग संस्थाओं को जो एक शैली मिली इस प्रकार से कार्य करना, उत्सव के रूप में हर कार्य को देखना, तो वो उसमें बहुत बड़ा योगदान माना जा सकता है चैतन्य महाप्रभु का जीवन। और स्वग्रह राहु का विवेक, बुद्धि, धर्म और मस्तिष्क भाव पर बना धनात्मक प्रभाव। तो राहु को हम सामान्यतः मानते हैं हमारे जो हमारी पूजा पद्धति है उससे अलग विचारधारा। तो चैतन्य महाप्रभु ने कहा कि चाहे कोई अंग्रेज हो, चाहे कोई दूसरे धर्म का और व्यक्ति हो, सभी व्यक्ति मिलजुल कर, सनातनी हो, सब मिलजुल कर उसको उसको मनाएं। और भक्ति के लिए कोई आ, कोई ऐसा टैग नहीं होना चाहिए कि भक्ति पर उसका अधिकार है उसका अधिकार नहीं है, भक्ति के लिए सब बराबर। तो ये और उन्हीं के कारण ही जो आगे चलकर इस प्रकार का समन्वय देखने में आता है, इस अलग अलग प्रकार की संस्थाएं हैं, उनमें बहुत बड़ा योगदान चैतन्य महाप्रभु का माना जाता है। चंद्र kundli में सप्तम सूर्य राहु मेष का शुक्र, जैसे हमने ये ऑलरेडी डिस्कस कर लिया।
विपरीत राजयोग से नीच का बुध ग्रह शत्रुओं को भक्ति से परास्त करता है। तो इस प्रकार का भी इनके जीवन को जब पढ़ेंगे आप तो समझ में आएगा कैसे बहुत बड़े बड़े विद्वान जो अपने आप को सांख्य के मानते थे, वो चैतन्य महाप्रभु के सामने उन्होंने सरेंडर कर दिया केवल भक्ति के कारण। चैतन्य महाप्रभु के वो फॉलोवर बन गए, उनके भक्त बन गए। तो ये चार्ट हमारे लिए कई ऐसी महत्वपूर्ण चीजें यहाँ सिखाता है। तो वैसे अगर हम डिस्कस करना चाहें तो हम पूरा जीवन इनका चार्ट डिस्कस करते रहेंगे तो भी कम है, लेकिन समय सीमा में हम बंधे हुए हैं। और इसी प्रकार के अलग-अलग व्यक्तित्व, अलग-अलग महान भक्त हम आपके साथ उनके चार्ट शेयर करते रहेंगे। और वो ये चार्ट हमने लिया है रेफरेंस kundali संग्रह खंड से। और आप सभी के सहयोग के लिए पुनः पुनः आपको हृदय से अभिनंदन, साधुवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री भृगु पराशरा, जय श्री शुक्राचार्य, नमस्कार।